बेंगलुरु में कल रात गए तशद्दुद के बाद आज यहाँ का माहौल आप देख सकते हैं पूरी तरह से शांत है, मामला जो है कंट्रोल में है। ये इस वक्त हम जो एमएलए हैं उनके घर के बिल्कुल बाहर हैं, देख सकते हैं एमएलए का जो घर है बुरी तरह से झुलस गया है। जो भीड़ आई थी वो इतना ज़्यादा तशद्दुद भड़क चुका था, जो भीड़ में इतना गुस्सा था कि वो जो घर है, मकान है एमएलए का, वो पूरी तरह से जला जला दिए हैं। देखिए आग आगजनी बड़ी पैमाने पे हुई है, जिसकी वजह से जो है उनका जो घर है पूरी तरह से जल गया है। इसी तरह से थोड़ा सा अगर हम आगे आके दिखाएंगे आपको तो यहाँ रास्ते में जो उनके घर के बगल में जो है आ, कई जो गाड़ियाँ खड़ी थी, दो पहिए गाड़ियाँ थी, उन्हें जला दिया गया है। कार थी, कार जलाई गई हैं। देखिए यहाँ पे कई कारें जो पार्क की गई थी वो हैं, और ख़ुद एमएलए की जो पार्किंग जो पार्किंग गैरेज है उसमें भी जो है पूरी तरह से जो कार खड़ी थी वो जल गई है बुरी तरह से। और उसके अलावा भी लगातार अगर आप ऐसे ही आगे बढ़ेंगे तो आगे भी जो गाड़ियाँ खड़ी थी, जो यहाँ के जो मुकामी लोगों की गाड़ियाँ हैं वो भी बुरी तरह से जल गई। आप देख सकते हैं कई गाड़ियाँ इसमें जली हुई नज़र आ रही हैं। तो इस तरह से जो गुस्सा था लोगों में, जो भीड़ थी, वो कंट्रोल में नहीं आ रही थी। इसके बाद लगातार जो आग लगने वाला जो मामला है इसमें जो है कई गाड़ियाँ, कई बड़े गाड़ियाँ जली हैं, कई बाइक जले हैं और बड़े पैमाने पे जो है इसमें नुकसान भी हुआ है। ख़ास करके जो नुकसान है, जो एसेट है, उसके अलावा जो है तीन जानें भी इसमें गई हैं पुलिस फायरिंग में। तो कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि ये कल का जो दिन था वो सियाह दिन था बेंगलोर के लिए। इतना बड़ा जो है उसमें नुकसान हुआ है। कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि पुलिस की बर वक्त कार्रवाई नहीं की जाने पर, चूँकि जो लड़के ने जो तशद्दुद भड़काया था, जो फेसबुक पे जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो गुस्ताखी की थी, उस पर कार्रवाई करने में ताख़ीर हुई थी, जिसके बाद ये भीड़ भड़क गई और भीड़ जो है कंट्रोल में नहीं आई, जिसकी वजह से एमएलए का जो घर था, चूँकि एमएलए जो गुस्ताखी किया था उससे रिलेशन था, उसका उसकी रिश्तेदारी थी, इस वजह से जो है एमएलए पर काफ़ी लोग नाराज़ हुए थे। हालांकि जो हालांकि जो एमएलए है वो कांग्रेस के हैं। तो कुल मिला के उनका घर जो है इस वक्त जला हुआ है और बाहर जो है गाड़ियाँ जली हुई हैं। लेकिन एमएलए हो या उनके परिवार के कोई भी लोग हों या फिर यहाँ के लोगों को जानी नुकसान नहीं हुआ है। लेकिन जो जो भीड़ आई थी उसमें फायरिंग के दौरान जो है तीन लोगों की मौत हो गई है।